जब श्री राम जी को हरा दिया भक्त हनुमान जी ने। जय श्री राम, जय हनुमान। कैसे, चलिए जानते हैं और कैसे राम से बड़ा राम का नाम होता है, चलिए जानते हैं इस कहानी के ज़रिए। उत्तर रामायण के अनुसार अश्वमेध यज्ञ पूर्ण होने के पश्चात भगवान श्री राम ने
एक बड़ी सभा का आयोजन कर सभी देवताओं, ऋषियों, ऋषि मुनियों, यक्ष, किन्नरों सभी को आमंत्रित किया। इस सभा में राजाओं को भी आमंत्रित किया गया था। नारद मुनि के भड़काने पर एक राजन ने सभी ऋषियों को प्रणाम किया सिवाय विश्वामित्र के। भरी सभा में ये देखकर विश्वामित्र बहुत ही ज़्यादा गुस्से से भर उठे और उन्होंने श्री राम जी से कहा कि अगर आपने उस राजन को सूर्यास्त से पूर्व मृत्यु दंड नहीं दिया तो मैं आपको श्राप दे दूंगा। श्री राम जी ने उस राजन को मारने का प्रण ले लिया सूर्यास्त से पूर्व। इस बात की खबर जब उस राजा को लगी तो वो राजा अपने प्राण बचाते भागा भागा माता अंजनी के पास गया और माँ अंजनी को पूरी बात बताए बिना ही उनसे अपने प्राणों की रक्षा करने का वचन ले लिया। तब माता अंजनी ने हनुमान जी को बुलाया और उनसे कहा कि आपको इस राजा के प्राणों की रक्षा करनी है और ये आदेश हनुमान जी को दिया। तभी हनुमान जी ने श्री राम जी की शपथ लेकर ये वचन दिया कि कोई भी इस राजन का बाल भी बांका नहीं कर पाएगा। तभी राजन ने कहा कि श्री राम जी ही उनके प्राण लेना चाहते हैं। यह बात सुनकर हनुमान जी तो धर्म संकट में पड़ गए। अब इन्होंने सोचा कि अब क्या करें, माता को वचन भी दे दे चुके हैं और इसे भी बचाना है और श्री राम जी को भी श्राप से बचाना है, अब क्या किया जाए। धर्म संकट में फंसे हनुमान जी को तभी एक योजना सूझी और उन्होंने कहा राजन से कि आप जाकर सरयू नदी के तट पर राम नाम का जाप करो। और स्वयं हनुमान जी सूक्ष्म रूप में राजन के पीछे वहीं पर छिप गए। तभी श्री राम जी वहाँ ढूंढते ढूंढते राजन को आ पहुँचे और उन्होंने देखा कि राजन तो श्री राम नाम का जाप कर रहा है। यह देखकर श्री राम जी ने सोचा कि ये तो भक्त है और अब मैं भक्त के प्राण कैसे लूं। यह देखकर श्री राम जी वापस लौट गए और फिर ऋषि विश्वामित्र के पास जाकर उन्होंने अपनी दुविधा कही और कहा कि अब उसके प्राण कैसे लूं। लेकिन ऋषि विश्वामित्र अपने बात पर अडिग रहे और फिर से श्री राम जी को वापस सरयू नदी के तट पर लौटना पड़ा।
अब यहाँ प्रभु श्री राम के सामने भी धर्म संकट आ गया कि वो अपने ही भक्त राम नाम का जाप कर रहे, उनका वध करे तो करे कैसे। प्रभु श्री राम सोच रहे थे कि इस वक्त हनुमान जी को उनके साथ होना चाहिए था, लेकिन हनुमान जी तो सूक्ष्म रूप में वहीं पर उनके ही विरुद्ध धर्मयुद्ध का संचालन कर रहे थे। हनुमान जी यह जानते थे कि राम नाम का जाप करते हुए कोई भी राजन को नहीं मार सकता है, स्वयं मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम भी नहीं। सरयू तट से लौटकर जब श्री राम जी ने शक्ति बाण निकाला राजन को मारने के लिए, तब हनुमान जी के कहने पर राजन राम राम जपने लगा। श्री राम जानते थे कि शक्ति बाण भी राम नाम जपने वाले पर असर नहीं करेगा और वो असहाय होकर वापस लौट गए। विश्वामित्र उन्हें लौटता देखकर श्राप देने को उतारू हो गए। तभी श्री राम जी को वापस सरयू तट जाना पड़ा। इस बार राजा हनुमान जी के कहने पर जय जय सिया राम जय जय हनुमान गा रहा था। प्रभु श्री राम ने सोचा कि मेरे नाम के जाप के साथ साथ ये शक्ति और भक्ति की भी जय जय बोल रहा है, ऐसे में कोई अस्त्र शस्त्र इस राजन को मार नहीं सकता। ये सब सोचकर देखकर श्री राम जी मूर्छित हो गए। तब ऋषि वशिष्ठ वशिष्ठ ने ऋषि विश्वामित्र को यह सलाह दी कि राम जी को इस संकट में ना डाले। उन्होंने कहा कि श्री राम जी चाहकर भी उसे नहीं मार सकते हैं, क्योंकि जो बल राम नाम जपने में है वो बल खुद श्री राम में भी नहीं है। संकट बढ़ता देखकर ऋषि विश्वामित्र ने उन्हें संभाला और अपने वचन से मुक्त किया। मामला संभलता देख श्री राम श्री हनुमान जी अपने रूप में आ गए और सीधे जाकर श्री राम जी के चरणों में गिर पड़े। तब प्रभु श्री राम जी ने कहा कि इस प्रसंग से हनुमान जी ने यह सिद्ध कर दिया कि भक्ति की शक्ति सदैव आराध्य की ताकत बनती है तथा एक सच्चा भक्त सदैव अपने भगवान से भी बड़ा रहता है। इस प्रकार प्रभु हनुमान जी ने राम नाम के सहारे प्रभु श्री राम जी को भी हरा दिया। इसीलिए तो कहते हैं कि राम से बड़ा राम का नाम होता है, तो राम नाम जपने को इसीलिए कहा जाता है। और राम नाम लिखने से बहुत फ़ायदे होते हैं और श्री राम जी की कृपा तो आप पर होती ही है, साथ में हनुमान जी की कृपा हो जाती है। तो जैसा भी लगा प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और कमेंट में जय श्री राम जय हनुमान ज़रूर लिखें।